हेलो, good afternoon all. आज का हमारा टॉपिक है hindi varnamala के अंतर्गत व्यंजन संधि। व्यंजन संधि पढ़ने से पूर्व हम स्वर संधि भी यद्यपि पढ़ चुके हैं, तो एक बार पुनः संधि और स्वर संधि का हम रिवाइज यहाँ पर कर लेते हैं शॉर्ट में। कि सबसे पहले मैंने आपको एक फार्मूला बताया हुआ था कि sandhi kise kehte hain, तो हमें ध्यान रखना है विशेष रूप से कि दो वर्णों के मेल को ही संधि कहते हैं। किसको कहते हैं? दो वर्णों के मेल को संधि कहते हैं, दो शब्दों के मेल को संधि नहीं कहते हैं। संधि करने का स्ट्रक्चर क्या है वो भी मैंने आपको बताया था कि जो दो वर्णों का मेल होता है इस प्रकार से प्लस का निशान होता है। प्रथम शब्द का यहाँ का ये अंतिम वर्ण होता है और द्वितीय शब्द का जो प्रथम वर्ण होता है, तो इन दोनों वर्णों की ही यहाँ पर हम संधि कर देते हैं और उससे हमारे पूरा का पूरा वर्ण आपस में जुड़ जाता है। इस प्रकार से हमने देखा था कि संधि के तीन भेद हैं। पहला है स्वरों के अकॉर्डिंग, अर्थात जब दोनों तरफ स्वर होते हैं तो स्वर संधि होता है। व्यंजन संधि में इधर स्वर और इधर व्यंजन हो, या दोनों तरफ ही व्यंजन हो, या पहला वर्ण व्यंजन और दूसरा वर्ण स्वर हो, तो दोनों में से एक भी जगह यदि व्यंजन वर्ण है तो वहाँ व्यंजन संधि होती है। और यदि स्टार्टिंग में हमें विसर्ग मिलता है और बाद में फिर चाहे स्वर मिल जाए चाहे व्यंजन मिल जाए, कोई भी मिल जाए, वहाँ पर क्या होता है, विसर्ग संधि ही होती है। इस प्रकार संधि के तीन भेद थे। फिर हमने स्वर संधि के अकॉर्डिंग देखे थे पूरे पांच भेद। ठीक, तो ये अलग अलग प्रश्न थे कि संधि के कितने भेद हैं, तो तीन ही भेद हैं, स्वर संधि, व्यंजन संधि और विसर्ग संधि। लेकिन जब स्वर संधि के भेद पूछे जाएं तो स्वर संधि के पांच भेद होते हैं, जैसे कि यण संधि, अयादि संधि, दीर्घ संधि, गुण संधि और वृद्धि संधि। इस प्रकार से स्वर संधि का पोर्शन हमने पूरा कर लिया था। अब हम आगे चलते हैं व्यंजन संधि की ओर। तो व्यंजन संधि क्या है, हमने आपको फिर से एक बार बता दें कि व्यंजन संधि का मतलब है कि प्लस के यहाँ जो वर्ण होते हैं इन दोनों में से कोई एक वर्ण व्यंजन होना जरूरी है। यदि दोनों वर्ण व्यंजन होते हैं तो भी व्यंजन संधि है, और दोनों में से कोई एक भी यदि व्यंजन होता है तो वहाँ व्यंजन संधि है। तो यदि दोनों में से एक व्यंजन हुआ तो दूसरी तरफ क्या होगा कि स्वर ही होगा, सीधी सी बात है। तो इधर यदि स्वर है और इधर व्यंजन है तो भी व्यंजन संधि हो जाएगी, इधर व्यंजन और इधर व्यंजन है तो भी व्यंजन संधि हो जाएगी, और यदि इधर व्यंजन और इधर स्वर आ जाता है तो भी व्यंजन संधि लग जाएगी। तो चलिए अब हम व्यंजन संधि के अकॉर्डिंग उसके कुछ नियम देखते हैं। व्यंजन संधि ये है यहाँ पर फर्स्ट नंबर का नियम, इसे हम तृतीय अक्षर का नियम कह सकते हैं। तृतीय अक्षर का नियम का मतलब है कि व्यंजन के में जो पच्चीस स्पर्श व्यंजन होते हैं उसमें प्रत्येक वर्ग का तृतीय अक्षर हो जाना। लेकिन हम तीसरा अक्षर कब, तीसरे अक्षर का मतलब है जैसे का वर्ग का तीसरा अक्षर है गा, चा वर्ग का तीसरा अक्षर है जा, टा वर्ग का तीसरा अक्षर है डा। इस प्रकार से तृतीय अक्षर कर देना। तो कब और कैसे करना है वो नियम हम देखते हैं। देखेंगे पहला नियम, यदि वर्ग के पहले वर्ण क च ट त प, इसका मतलब है ये वर्ग के प्रथम अक्षर हैं, के बाद किसी भी वर्ग का तीसरा चौथा वर्ण, ये सब तीसरे चौथे वर्ण लिखे हैं, या अंतस्थ व्यंजन या अलावा या हा में से कोई वर्ण हो अथवा कोई स्वर आ जाए तो प्रथम वर्ण का उसी वर्ग के तृतीय वर्ण में परिवर्तन हो जाता है। ठीक, एक बार मैं आपको इसका स्ट्रक्चर बना करके भी बता देता हूँ। वो देखिए क्या कह रहे हैं कि यदि हमें वर्ग का प्रथम अक्षर इधर मिलता है, ठीक, मान लीजिए ये प्लस का निशान लगा है और इधर पहला अक्षर कौन होना चाहिए, वर्ग का प्रथम, मतलब का च टा ता पा में से। फिर इस तरफ क्या क्या हो सकता है, तो इस तरफ वो बता रहे हैं या तो कोई स्वर आ जाए, ठीक, या फिर स्वर के ना होकर के यहाँ कोई तीसरा या चौथा वर्ण हो, ठीक, या फिर अंतस्थ व्यंजन हो। अंतस्थ व्यंजन का मतलब होता है या रा लावा, या रा ला वा, और एक और उन्होंने दे दिया है हा। यदि पहला अक्षर कोई वर्ग का प्रथम अक्षर है और उसके बाद इनमें से कोई मिल जाता है तो हम वर्ग के प्रथम अक्षर को, यानी इसको किस में बदल देंगे, तीसरे अक्षर में बदल देंगे। तीसरे में बदल देंगे मतलब का को बदल देंगे हम गा में, चा को बदल देंगे जा में, टा को बदल देंगे डा में, ता को बदल देंगे दा में और पा को बदल देंगे बा में। इस प्रकार से ये प्रथम वर्ग के अक्षरों को तृतीय अक्षर में यहाँ पर चेंज कर देंगे। देखते हैं सीधे उदाहरण। पहला दिया है जगदीश, तो देखिए जगत में पहला ता आ गया, मतलब वर्ग का प्रथम अक्षर है, और बाद में आ गया है स्वर, तो हमने वर्ग के प्रथम अक्षर ता को किसमें बदल दिया, ता था दा, दा में बदल दिया, तो हमारा बन गया जगदीश। इससे भी पहले है दिग्गज, देखिए वर्ग का प्रथम अक्षर है का और बाद में आ गया है गा, मतलब का ख ग, वर्ग का तीसरा अक्षर आ गया है ये, तो का प्रथम अक्षर को का ख ग, इसको भी हम तृतीय अक्षर गा कर देंगे, आधा गा, तो इधर बन जाएगा हमारा दिग्गज। नेक्स्ट है सतधन आचार, देखिए वर्ग का प्रथम अक्षर है ता, ता को हमने तीसरा बना दिया है दा, तो बन गया सदाचार। फिर से देखिए ता आ गया है, दा बना दिया है तद्भाव। यहाँ पर भी देखिए ता को दा बनाया सदगति, ता को दा बनाया उद्घाटन, ता को दा बनाया सदवाणी। इस प्रकार से वर्ग के प्रथम अक्षर को तृतीय अक्षर में हमें चेंज कर देना है, लेकिन कब, जब इस प्रकार की कंडीशन हो, कोई स्वर आ जाए, वर्ग का तीसरा और चौथा वर्ण आ जाए, या अंतस्थ व्यंजन आ जाए, या फिर हा आ जाए। इस प्रकार से ये हमने यहाँ पर तृतीय अक्षर का नियम पहला देखा है। चलिए अगला दो देखते हैं।
दूसरे नंबर का पॉइंट, सेकंड नंबर में हम देखेंगे कि यहाँ पंचम वर्ण, पंचमाक्षर का नियम बताया गया है। पंचमाक्षर का मतलब होता है प्रत्येक वर्ग का पांचवा अक्षर। जैसे का वर्ग का पांचवा अक्षर ग होता है, चा का या होता है, टा का णा होता है, ता का ना होता है और पा का मा होता है। पाफा बाबा मा, पांचवा अक्षर। लेकिन ये हमें कब करना है, पढ़ लेते हैं। यदि किसी वर्ग के पहले वर्ण के बाद ना या मा आए, देखो वो क्या कह रहे हैं, फिर से समझें, ये लगा है प्लस, तो वर्ग के पहले वर्ण के बाद, इसका मतलब यहाँ वर्ग के प्रथम अक्षर का, चा, टा, ता, पा ही मिलने वाले हैं, ठीक। इसके बाद क्या आए, या तो ना आ जाए या फिर माँ आ जाए। इस प्रकार से यदि कंडीशन हमें मिलती है तो हम वर्ग के प्रथम अक्षर को पाँचवें अक्षर में चेंज कर देंगे। पाँचवें में चेंज करेंगे मतलब का को गा, चा को या, टा को णा, ता को ना और पा को माँ कर देंगे, ठीक। चलिए उदाहरण देखते हैं। जैसे लिखा हुआ है तत् प्लस मैं, देखिए ता आ गया वर्ग का प्रथम अक्षर और उसके जस्ट बाद क्या आ गया है, माँ। तो यहाँ माँ को देख करके वर्ग के प्रथम अक्षर को पंचमाक्षर कर दिया। देखिए ता था दाधा ना बना दिया है। यहाँ टा आ गया है और बाद में फिर माँ आ गया है, तो टा को पंचमाक्षर टा ठा डा ढा ना बना दिया है। फिर यहाँ ता आ गया है तो देखिए उसको ता था दाधा ना बना दिया है। इस प्रकार से पंचमाक्षर में ये हमारा पाँचवें अक्षर संबंधी नियम यहाँ पर हो गया है। अब देखिए यहाँ पर कुछ ता संबंधी नियम भी दिए हुए हैं। ता संबंधी नियम में हम बताएंगे कि कितने प्रकार से ता संबंधी नियम यहाँ पर लग सकते हैं। लेकिन ता संबंधी नियम में कंडीशन रहेगी जिसको हमें यहाँ समझ लेना है। क्या कंडीशन रहेगी ता संबंधी नियम में, देखिए ये सबसे पहले तो हमें मिलने वाला है यहाँ पर ता। अब ता मिलेगा और ता को ही चेंज होना है अब यहाँ पर, लेकिन इसके बाद क्या चाहिए हमें वो देख लीजिए। वो कह रहे हैं ता के बाद यदि ला हो, इसके बाद यदि ला आ जाए तो इस ता को भी क्या बना देना है, ला बना देना है। बात समझ में आई? ता के पश्चात यदि ला आता है तो ता को भी क्या हो जाता है, ला। देखिए तत् प्लस लीन, ये ता आ गया और ये ला आ गया, तो हमने इस ता को भी ला कर दिया, तो देखिए डबल ला। उत प्लस लास, ता के बाद ला आया, इस ता को भी हमने लाई बना दिया, तो ये हमारा कहलाने लगा ता संबंधी नियम में ता को ला हो जाना। चलिए दूसरा देखते हैं हम। दूसरा बताया है कि ता का क्या करना है कि ता के बाद यदि जा और झा आ जाए, ठीक, ये है हमारा ता, और इसके बाद क्या आ रहा है, या तो जा आ जाए या फिर झा आ जाए, तो हमें क्या करना है कि ता के स्थान पर जा कर देना है। ये जो ता है इसको हम क्या बना देंगे, जा बना देंगे, ठीक। देखिए कैसे बनाया है, सत प्लस जन में देखिए ता आ गया, उसके बाद जा आ गया, तो ता को हमने जा ही बना दिया। उत प्लस जल में देखिए ता के बाद जा है तो ता को भी जा बना दिया, ता के बाद जा है तो ता को भी जा बना दिया, ता के बाद जा है तो ता को भी जा बना दिया। इस प्रकार से ये ता संबंधी दूसरा नियम हो गया। अगला देखते हैं ता संबंधी तीसरा नियम कि ता के पश्चात यदि टा और डा आ जाए तो फिर हम ता को क्या बना देंगे, टा ही बना देंगे, ठीक। लेकिन ये क्रमशः होगा, ता के बाद यदि टा या डा आ जाए तो ता के स्थान पर टा या डा क्रमशः कर देंगे। देखिए उदाहरण है तत् प्लस टीका, ता के बाद टा आ गया तो ता को हमने टा बना दिया, डबल टा हो गया टट्टी का। बृहत प्लस टीका में भी ता को टा बना दिया तो क्या बन गया, बृहत टीका। इस प्रकार से ये हमारा ता संबंधी नियम का तीसरा नियम हो गया। अगला देखते हैं ता संबंधी का चौथा नियम, घा वाला, कि ता के बाद यदि शा हो, ठीक, इधर ता हो और उसके बाद क्या आ जाए, ये वाला शा आ जाए, दोनों ही हलंत हैं, तो वो कह रहे हैं कि यहाँ दो जगह चेंजिंग होती है। सबसे पहला तो जो ता है, इस ता को क्या हो जाता है, चा हो जाता है, और ये जो सा है ये भी चेंज होकर के क्या बन जाता है, छा बन जाता है। ठीक, ध्यान रखना दोनों जगह चेंजिंग हुई है, ता को चा कर दिया और सा को छा कर दिया है। ठीक, अब दोनों यदि इस प्रकार से चेंज होंगे तो देखिए क्या बनता है, उदाहरण देखेंगे। देखिए ता भी आ गया और शा भी आ गया, दोनों को चेंज किया, ता को हमने चा में चेंज कर दिया और सा को छा में चेंज कर दिया। इसी प्रकार से ता और सा है, तो ता को चा में चेंज कर दिया और सा को छा में चेंज कर दिया। इस प्रकार से ये हमारे यहाँ पर संधि हुई है। नेक्स्ट देखेंगे फोर्थ नंबर की संधि देखेंगे ता संबंधी वाली ही, कि ता के बाद यदि चा अथवा छा हो, ठीक, ता के बाद यानी इधर ता है और इसके बाद क्या आ गया, या तो चा आ गया या छा आ गया, तो ता के स्थान पर क्या हो जाता है, चा कर देते हैं, ये वाला चा हो जाएगा। ठीक, चलिए उदाहरण देखते हैं। उत प्लस चारण, देखिए ता के बाद चा आ गया तो ता को चा कर दिया, डबल चा हो गया। ता के बाद चा आ गया, डबल चा, ता के बाद चा आ गया, डबल चा, ता के बाद छा आ गया तो भी ता को क्या कर दिया हमने, चा कर दिया। इस प्रकार से ता संबंधी नियम का पाँचवें नंबर का नियम भी हो गया है। ठीक, इस प्रकार से ता संबंधी नियम हो। चलिए अगला देखते हैं माँ संबंधी नियम। यदि माँ आता है तो क्या चेंज होता है। माँ संबंधी नियम से मतलब है कि सबसे पहले हमें मिलने वाला है यहाँ पर माँ, ठीक, आधा माँ मतलब हलंत माँ। उसके बाद यदि क्या आ जाता है, देखिए सबसे पहले बताया कि माँ के पश्चात का से लेकर माँ तक, मतलब जो स्पर्श व्यंजन 25 होते हैं, यदि 25 स्पर्श व्यंजन में का से लेकर के माँ तक का कोई भी वर्ण आ जाता है तो फिर माँ उस व्यंजन के पंचम वर्ण में बदल जाएगा। ये जो माँ है इसको हम मतलब जिस वर्ग का जो व्यंजन आता है उसके पंचमाक्षर में हम इसको चेंज कर देते हैं। ठीक, पंचमाक्षर का मतलब यदि माँ के बाद का आता है तो इसका पंचमाक्षर क्या होता है, इंगा। यदि माँ के बाद चा आ गया तो उसका क्या हो गया, या। टा आ गया तो णा। ये माँ को पंचमाक्षर में बदल दिया जाएगा। देखते हैं उदाहरण में, जैसे लिखा है सम प्लस कल्प, देखिए माँ के जस्ट बाद का आ गया है तो इस माँ को हमने पंचमाक्षर का वर्ग का का खा गा घा इंगा चेंज कर दिया या अनुस्वार कर दिया ऊपर, ठीक। हम दोनों कर सकते हैं, संकल्प में ये भी कर सकते हैं, नहीं तो इसका हमें बिंदी नहीं रखना है अनुस्वार की तो ये लगाना पड़ेगा, ठीक। अगला देखेंगे अहम प्लस कार। हम देखें अहंकार यदि हमें लिखना हो तो कभी-कभी हम अहंकार ऐसे भी लिख देते हैं, ये लगा देते हैं उसमें, ठीक, अहंकार हो जाता है, ठीक। ऐसे ही देखिए किम प्लस कार, माँ के बाद का आ गया, ऊपर अनुस्वार कर दिया या फिर उसको पंचमाक्षर बना देंगे, ठीक। सम प्लस गति, माँ के बाद गा आ गया तो का खा गा घा इंगा, या तो हम इस बिंदी को ये कर देंगे या ऊपर बिंदी लगा देंगे। तो दो कंडीशन हो सकती हैं, या तो हम ऊपर बिंदी लगा दें या फिर उसको इस पंचमाक्षर में चेंज कर देंगे, दोनों ही यहाँ पर सही है। अगला देखते हैं कि मास के बाद यदि माँ ही आ जाए, मतलब इधर तो माँ है ही, इधर भी बोले माँ आ जाए तो क्या करेंगे? तो कुछ नहीं करना है कि माँ को द्वित्व कर देना, द्वित्व मतलब डबल माँ यहाँ पर हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। देखिए उदाहरण जैसे कि हमने बनाया है, सम प्लस मुख डबल माँ कर दिया, सम प्लस मान डबल माँ कर दिया, ठीक। तो इधर 25 स्पर्श व्यंजन आए तो उसी वर्ग का पंचमाक्षर या अनुस्वार कर देते हैं, ठीक, या तो हम उसका अनुस्वार कर देंगे या उसको हम पंचमाक्षर में यहाँ पर चेंज कर देंगे। इसमें हमें क्या करना है, द्वित्व कर देंगे डबल। अब अगला है यदि माँ के बाद यारा लावा शाशा शाह, अर्थात अंतस्थ व्यंजन और ऊष्मीय व्यंजन आ गए माँ के बाद, तो माँ के बाद यदि अंतस्थ या ऊष्मीय आता है तो कुछ नहीं करना है, सिर्फ हमें उसके ऊपर अनुस्वार करना है। उदाहरण देखिए, जैसे माँ के बाद या आ गया तो हमने माँ का क्या कर दिया, ऊपर बिंदी अनुस्वार। माँ के बाद वा आ गया, वा आ गया मतलब अंतस्थ व्यंजन आ गया तो हमने अनुस्वार कर दिया। सम प्लस रक्षक यारा ला, ये अंतस्थ व्यंजन आ गया तो माँ को हमने अनुस्वार कर दिया। इस प्रकार से ये माँ संबंधी नियम हमें ये बताता है कि हम तीन प्रकार से कर सकते हैं। जब 25 स्पर्श व्यंजन आए तो या तो अनुस्वार में बदल सकते हैं या पंचमाक्षर में। यदि माँ के बाद माँ आता है तो, तो हम द्वित्व कर देंगे, और माँ के बाद यदि अंतस्थ ऊष्मीय आता है तो हम माँ को अनुस्वार बिंदी बना करके ऊपर भेज सकते हैं। इस प्रकार से ये माँ संबंधी नियम यहाँ पर हुआ है। चलिए अब इसके बाद हम देखते हैं अगला नियम। माँ संबंधी नियम के बाद अब अगला नियम आता है ना होना, ठीक। ना होना का क्या मतलब है कि ना को णा, ठीक, जो हमारा ना है, ये जो ना है ये णा में बदल जाता है, लेकिन कब बदलता है णा में, बहुत सा सीधा सा नियम है, मैं आपको बता देता हूँ।
ये देखिए फिफ्थ नंबर का कि जब री, रा और सा, ठीक, ये कहीं भी हो शब्द में, री हो, रा हो और सा हो, यदि ये शब्द में कहीं पड़े हुए हैं और उसमें यदि ना शब्द होता है तो वो ना शब्द क्या बन जाता है, णा में चेंज हो जाता है। कहीं भी पड़े हो का मतलब होता है, ध्यान रखना, चाहे वर्ग के प्रथम वर्ण में हो चाहे द्वितीय वर्ण में हो, या संधि होने के बाद उस शब्द में आ जाए तो हम ऑटोमेटिक ना को क्या कर देते हैं, णा बदल देते हैं। देखिए जैसे परी प्लस नाम, अब देखना यहाँ ना है लेकिन री रा सा इसमें नहीं है, लेकिन जब ये परी शब्द मिला तो रा ऑटोमेटिक मिल गया, और जैसे ही रा शब्द इसमें मिला तो ना को देखिए आप णा में ये चेंज हो गया। जैसे री प्लस ना, ना से जब री मिला तो ना ऑटोमेटिक णा में चेंज हो गया। यहाँ देखिए ना में जैसे ये रा मिला तो इस रा को देखते हुए ये णा हो गया, ऐसी रा को देखते हुए ना को हमने क्या कर दिया, णा। तो नियम है कि री, रा और शा यदि ये शब्द में है तो वहाँ ना नहीं होता है, वहाँ ना का क्या हो जाता है, हमेशा से णा बना दिया जाता है। ठीक, तो ये बहुत ही सरल नियम है कि री, रा और शा को देख करके ना को हमेशा णा में बदल दिया जाता है। चलिए अगला देखते हैं हम सिक्स नंबर का नियम, लास्ट नियम है। इसमें बताया गया है शा को सा होना। सा को सा होने का मतलब है जो हमारा दंत सा है वो दंत सा किस में चेंज हो जाता है, मूर्धन्य सा में। लेकिन कब होता है, देखिए यदि सा से पहले आ, छोटा आ और बड़ा आ से भिन्न स्वर हो तो सा को हम, सा को मतलब दंत सा को हम मूर्धन्य सा में चेंज कर देते हैं। एक बार फिर से पुनः समझेंगे क्या है। वो कह रहे हैं कि जो हमें यहाँ पर दंत सा मिला हुआ है, ठीक, वो दंत सा कैसा है, इस दंत सा को हम कब हम मूर्धन्य सा में चेंज करेंगे वो यहाँ बता रहे हैं कि देखिए ये लगा हुआ है प्लस का निशान और यहाँ हमें मिल गया है मान लीजिए सा, तो इस सा को तो हमें चेंज कर देना है मूर्धन्य सा में। लेकिन ये चेंज कब होगा कि यहाँ पर जो शब्द है, अंतिम वर्ण है, उस वर्ण में छोटा बड़ा की मात्रा बस नहीं होनी चाहिए। तो क्या मात्रा होनी चाहिए कि ई की मात्रा हो सकती, बड़ी ई की हो सकती है, छोटा ऊ की हो सकती, बड़ा ऊ की हो सकती, री की हो सकती है, ए की हो सकती, ऐ की हो सकती, ओ, कोई भी स्वर हो, बस छोटा बड़ा का स्वर नहीं लगा होना चाहिए। तो हम इस सा दंत सा को मूर्धन्य सा में चेंज कर देंगे। देखिए छोटी ई की मात्रा लगी है तो हमने इस दंत सा को मूर्धन्य सा में चेंज कर, छोटी की मात्रा है सा देखिए ऑटोमेटिक चेंज हो गया। इसमें भी देखिए ई की मात्रा है, सा ऑटोमेटिक चेंज हो गया। देखिए ई की मात्रा है, सा ऑटोमेटिक चेंज हो गया है। इस प्रकार से छोटा बड़ा आ से भिन्न कोई भी स्वर यदि आता है और बाद में ये दंत सा आता है तो इसको हम किसमें बदल देते हैं, मूर्धन्य सा में चेंज कर देते हैं। इस प्रकार से यहाँ हमने ये सारे के सारे व्यंजन संधि के नियम देखे हैं। एक बार मैं पुनः बता दूं, सबसे पहले हमने तृतीयाक्षर का नियम देखा, उसके पश्चात पंचमाक्षर का नियम देखा, फिर हमने उसमें कुछ माँ ता संबंधी नियम देखे जो कि चार पांच थे, फिर हमने माँ संबंधी नियम देखे हैं और माँ संबंधी नियम के बाद हमने यहाँ पर देखा है कि ना को णा कैसे होता है और दंत सा मूर्धन्य सा में कैसे बदलता है। इस प्रकार से हमारे ये छह नियम यहाँ पर पूर्ण हुए। व्यंजन संधि हमारी समाप्त होती है। विसर्ग संधि की चर्चा हम यथा योग्य आगे की क्लास में करेंगे। धन्यवाद।